नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेट्शॉक चैनल में मैं हूँ आपका दोस्त रिशाब दोस्तों आज के शॉकिंग सेक्स की लिष्ट में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ भारत और चीन की सीमा से लगा हुआ एक बहुत ही सुन्दर सा देश बूतान इस देश की अद्धुत प्राकृतिक सुन्दर्ता और संस्कृती दुनिया भर के लोगों को हमेशा से लगाती रही है दोस्तों एक देश के रूप में संयुक्त राष्ट संग ने साल 1974 में भूतान को मानता ती थी तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों भूतान के बिटेन के साथ कूट नीतिक संबंद नहीं है अपनी संस्कृती को बचाने के लिए इस देश ने सदियों तक विश्व से संबंद नहीं बनाये थे इंटरनेट और टेलिवीजन को यहां 1999 में ही इजाज़त दी गई थी और तो और दोस्तों साल 1970 में पहली बार किसी बिदेशी पर रटक को यहां आने की इजाज़त दी गई थी दोस्तों अभी तक इस देश के उच्छ अधिकारिक देशी पर भाव पर कड़ी नजर रखते हैं दोस्तों भारत पर जिस समय अंग्रेजों का कबचा था उसी समय साल 1865 में भूटान और बिटेन में सिंचुलू की संदी हुई थी दोस्तों इस संदी के तहट भूटान ने अपने कुछ सीमाई छेतर बिटेन को दे दिये और पदले में भूटान को सालाना सबसेडी मिलती थी साल 1929 में स्वतंतर भारत ने भूटान को वो सारी जमीने बापस कर दी जो बिटेन के कबचे में थी दोस्तों हिमाले से गरश्ते अपैन सकती साली तूपानों का सामना भूटान के घरों जिनको ड्रक यूल कहते हैं अक्सर करना पड़ता है इसलिए भूटान को थन्डर ड्रेगन की भूमी भी कहा जाता है दोस्तो भूटान दुनिया को कारवन सिंक देता है जो उसे जंगलों से मिलती है दोस्तो यहां की भूमी का 60% हिस्सा जंगलों के लिए रखना भूटान की समिधान में सामिल है भूटान में क्रशी, फल और डेरी पुर्मकुद्योग है वहीं दोस्तो इस देश ने साल 1999 से ही प्लास्टिक की थैलियों पर प्रतिवंद लगा रखा है भूटान का राष्टे पसू टाकिन है दोस्तो यह देखने में बक्री और हिरन की तरह लगता है वहीं दोस्तो इस देश के राष्टरी खेल डाट्स और तेरन दाजी है दोस्तो गंग खार पुंसुम नामक परवत भूटान का सबसे उंचा परवत है लोगों की मानता के नुसार यह बहुत ही पबित्र और यहां किसी को भी जाने की अनुमती नहीं है भूटान दुनिया का अकीला ऐसा देश है जिसने साल 2004 से तंबाकू पर पुरी तरह प्रतवन्त लगा दिया है लेकिन सराब और ड्रक्स अभी तक परिसानी का कारण बने हुए है दोस्तो कमाल की प्राकृतिक द्रश्यों और सांदार संस्कृति की बाबजूद यह अभी भी बड़े पैमाने पर परेटन से बचा रहा है और ऐसा जान बूज कर किया गया है भूटान की सरकार परेटकों की संख्या को सीमित रखती है और दच्छिड एसिया की बाहर से आने वाले परेटकों से 250 डॉलर प्रतीदिन के हिसाब से पैसा बसूलती है इससे परेटन आयका एक महतपूर स्रोत बन जाता है तो यह तो फिर फैक्स दोस्तो बूटान के बारे में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया इसे लाइक जरूर कीजिए दोस्तो लाइक में कंजूसी नहीं कीजिए और डॉन्ट फॉर्गेट टू सब्सक्राइब मैं अट्रॉक चैनल सब्सक्राइब करने से दोस्तो आख मुझे सपोर्ट करते हैं इसे मेरा होसला बढ़ता है लाइक और सेयर भी करिए थैंक यू चैनल